अब से अच्छी तस्वीर की, दो साल की एक मासूम से जुड़ी दिल छू लेने वाली खबर है दो साल की मासूम जिसने अपनी मा की जान बचाई दो साल की मासूम जिसने छे महीने के अपनी छोटे भाई का जीवन बचाया उसकी इस कोशिश को मुरादाबाद की रेलवे पुलिस सलाम कर रही है यूपी की इस मासूम बिटिया की चर्चा पूरे राज्य में हो रही है रेलवे स्टेशन की सीडियों को नापते नन्हे कदमों को देखे एक, दो, तीन, चाथ, और पांच आगे-ागे ये मासूम और पीछे-पीछे रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के टीम जब दो साल की ये नन्ही बच्ची नूची सीडियों को चढ़ते-चढ़ते ठक गई तो फिर महिला सिपाही का हाथ पकड़ा और इसके बाद फिर से आगे बढ़ने लगी आगे उस जगह की ओड जहां उसकी माँ फर्ष पर बेहोश पड़ी थी हम उरादाबाद से आई दिल छू लेने वाली ये पूरी तस्वीर आपको दिखाएंगे इस खबर का मारमिक पहलू भी बताएंगे उससे पहले इस तस्वीर का ये हिस्सा अब ध्यान से देखिए माँ जमीन पर बेसुत पड़ी है उसके पैरों की तरफ एक और मासूम लेटा हुआ है छे माह का वो मासूम जिसे इस बात का हिसास तक नहीं कि उसकी माँ बेहोश हो गई है रेलबे प्रोटेक्शन फोर्स की एक महिला सिपाही फौरन इस महिला की ऐसी हालत को देखकर पानी का इंतजाम करती है चेहरे पर पानी के छीटे डालें लगती है वो महिला के कंधों को हिला कर देखने की कोशिच करती है लेकिन शरीर में कोई हरकत नहीं होती फिर पास में खड़ी एक और महिला सिपाही मा के चेहरे पर दोबारा पानी डालने की कोशिच करती है इसके अगले ही पल छे महा का बेटा मा के आचल से लिप्टा दिखाई देता है वो जोर जोर से रोता है लेकिन मा को तब भी होश नहीं आता इसके बाद यहाँ पर जी आरपी वाले इकठे हो जाते हैं वो सब ही आपस में कुछ बातें करते हैं इस बीच दो साल की वही नन्ही विटिया इन पुलिस वालों को टक-टकी लगाए बस देखती रहती है इसके बाद इस ट्रेशर मंगाया जाता है और मा के साथ साथ पूरे परिवार को अस्पताल ले जाने की प्रक्रिया शुरू हो जाती है अब पूरी खबर सुनी आरपी वाले के सीनियर कमांडेंट के मताबिक तीन तारी को दो साल की यह बोध बच्ची आरपी अफ की महिला सिपाही के पास आई वो उससे बोल तो कुछ नहीं पाई लेकिन महिला सिपाही को अपने साथ खींच कर रेलवे के फुट ओवर ब्रिज पढ़ ले गए जहां उसकी मा बेहोश पड़ी थी और छे महिने के भाई का जीवन भी संकट में था बच्चा के वल इशारे से बता पा रहा था बाकी उसके द्वारा कोई बोला या वैसा नहीं किया जा रहा था वट वो सीधा अपनी मा के पास चलता हुआ चला गया जिसके कारण उसकी मा को एड्मिट कराए जा सका ये महिला कौन है कहा के रहने वाली है कहा से आई थी अभी इन बातों की जानकारी सामने नहीं आई है लेकिन जो तस्वीर सामने आई है वो अनूठी है जो बताती है एक मा का अपने बच्चे से रिष्टा कितना अनमोल होता है और दो साल की ये मासूम ठीक से बोल भले ही ना पाएं लेकिन मा की जिन्दगी पर आई मुसीबतों को समझती जरूर है बिलो रिपोर्ट जी मीटिया